हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही टेस्टी recipe लेकर आई हूँ। ये हेल्दी Cake की recipe है और ये इसलिए भी खास होने वाली है कि हम इसे बिना एग के और बिना ओवन के रेडी करेंगे। फ्रेंड्स, इस हेल्दी डेलिशियस Cake को हम कढ़ाई में तैयार करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज जो मैं डेलिशियस recipe आपके लिए लेकर आई हूँ वो है रागी फ्लोर का Cake. इस recipe को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे वन कप रागी फ्लोर लिया है और हाफ कप व्हीट फ्लोर लिया है। वन कप शुगर ली है और हाफ कप कर्ड ली है, क्योंकि यहाँ पे हम एग का यूज़ नहीं करने वाले हैं। अगर यदि आप एग का यूज़ करेंगे तो आप दही कम भी ले सकते हैं। और साथ में हाफ कप मैंने ये ऑयल लिया है। दोस्तों, ध्यान रखना है कि ऑयल फ्लेवर फ्री हो। सभी बच्चों को चॉकलेट फ्लेवर का Cake बहुत पसंद होता है, तो इस Cake में भी मैं चॉकलेट फ्लेवर यूज़ कर रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने इस बॉल पे इस छन्ने को रख दिया है और सबसे पहले मैं इसमें ये रागी का फ्लोर और व्हीट फ्लोर ऐड कर रही हूँ। ये मैंने वन टीस्पून बेकिंग पाउडर लिया है और हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे बेकिंग सोडा ऐड कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं यहाँ पे two tablespoon cocoa powder add कर रही हूँ। इससे इस Cake का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा और सभी को पसंद आएगा, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगा। और अब इस तरह से हम इस पूरी सामान को अच्छे से छान लेंगे। इस तरह से छान लेने से सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाती हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपसे कहना चाहूँगी कि यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ढेर सारी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को छान लिया है, तो चलिए अब Cake टिन तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने ये Cake का टिन लिया है और इसमें इस तरह से ब्रश की हेल्प से मैं ऑयल से इसे ग्रीस कर ले रही हूँ। हम Cake टिन को जितनी अच्छी तरह से रेडी करेंगे, हमें Cake डिमोल्ड करने में उतनी ही आसानी होगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे एक चम्मच मैदा ले रही हूँ और इसे इस तरह से पूरे Cake टिन में डस्ट कर ले रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से पूरे किनारों को भी हमें इससे डस्ट कर लेना है। इससे Cake बहुत आसानी से डिमोल्ड हो जाएगा। ये देखिए, इसके बाद हमें मिक्सी का एक जार लेना है और उसमें चीनी को ऐड कर देना है। साथ में हाफ कप कर्ड जो रखी थी वो भी ऐड कर देना है और ऑयल भी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, Cake की इस recipe को आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका Cake भी एकदम परफेक्ट बनेगा। और अब इन सारी चीज़ों को मैंने इस जार में ऐड कर दिया है, तो हम नेक्स्ट इसे कवर करेंगे और ब्लेंड करके इसका स्मूथ बैटर हम या पेस्ट रेडी कर लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट को इस बैटर में मिक्स करने से पहले चलिए हम Cake को पकाने की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने इस कढ़ाई को फ्लेम पे चढ़ा दिया है और इसमें ये स्टैंड रख रखा है और साथ में हम इसे ऊपर से कवर कर देंगे और इसे प्री हीट कर लेंगे। इस तरह से प्री हीट कर लेने से हमें Cake को पकाने में आसानी होगी। और ये देखिए, हमारा स्मूथ पेस्ट बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
मैंने इस पेस्ट को बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब बारी है बैटर रेडी करने की। तो हम थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे रागी फ्लोर ऐड करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। एक साथ हमें सारा फ्लोर ऐड नहीं करना है, हमें इस तरह से थोड़ा-थोड़ा डाल करके मिक्स करना है, नहीं तो गांठें पड़ सकती हैं और Cake ख़राब हो जाएगा। हमें थोड़े-थोड़े इंग्रेडिएंट्स को यहाँ पे ऐड करते जाना है और मिक्स करते जाना है, जिससे Cake का बैटर एकदम परफेक्ट रेडी होगा। और जब ये गाढ़ा लगेगा तो हम इसे थोड़ा सा दूध डाल के पतला कर लेंगे या अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग कर लेंगे। ये देखिए, इसका कलर भी एकदम अच्छा आया है और इस तरह से हम सारा कुछ ऐड कर लेंगे। दोस्तों, Cake का बैटर जब अच्छा रेडी होता है तभी Cake अच्छा तैयार होता है। तो स्टेप बाय स्टेप आप इसे फॉलो करते हुए रेडी करेंगे, इन सारी चीज़ों को आप फॉलो करेंगे तो आपका Cake का बैटर भी एकदम परफेक्ट बनेगा। और अब देखिए, हमने सारे इंग्रेडिएंट्स को यहाँ पे ऐड कर दिया है, तो बैटर गाढ़ा है तो हम थोड़ा-थोड़ा दूध ऐड करेंगे। पहले मैंने ये वन थर्ड कप मिल्क यहाँ पे ऐड किया है, इसे मिक्स कर लेंगे और जब और ज़रूरत हमें महसूस होगी तो हम थोड़ा दूध और ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, इस Cake को हमें बहुत हेल्दी बनाना है तो मैं यहाँ पे two tablespoon protein powder add कर रही हूँ। इस प्रोटीन पाउडर को बनाने की recipe की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप वहाँ जाके इसे देख सकते हैं और अपने घर में भी इसे तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे प्रोटीन पाउडर भी मिक्स कर दिया है और बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो मैं थोड़ा सा दूध यहाँ पे और ऐड कर रही हूँ। फ्रेंड्स, रागी फ्लोर का ये Cake हमारे लिए बहुत हेल्दी है और इसमें मैंने यहाँ पे प्रोटीन पाउडर ऐड किया है, इसलिए और भी हेल्दी हो जाता है। मैदे का Cake हमारे लिए उतना हेल्दी नहीं होता है तो हमें उसे अवॉइड करना चाहिए। और अब नेक्स्ट मैं यहाँ पे फ्लेवर के लिए एक चम्मच वनीला एसेंस ऐड कर रही हूँ और इसे भी डाल करके अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और अब इस बैटर को हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, एकदम परफेक्ट है। तो चलिए अब इसे हम Cake टिन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो मैंने अब Cake के बैटर को यहाँ तैयार Cake टिन में ट्रांसफ़र कर लिया है। इस तरह से बराबर से अच्छे से ये फैला दिया है और यहाँ पे मैं इसे थोड़ा सा टैप कर ले रही हूँ और ऊपर से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर दे रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो आप ऐड करें। और इधर मेरी कढ़ाई भी प्रीहीट हो गई है। तो चलिए Cake टिन को हम इसमें ऐड कर देते हैं। स्टैंड पे बीचों बीच हमें ठीक से सीधा करके इसे रख देना है और इसके बाद कवर कर देना है और कवर करके हम इसे लगभग 45 मिनट्स तक कुक करेंगे। रागी के Cake को पकने में थोड़ा सा ज़्यादा समय लगता है, 40 मिनट्स में भी ये पक सकता है, लेकिन मैंने 45 मिनट्स इसलिए कहा कि ये अच्छे से पक जाए। और अब आप देख सकते हैं कि Cake तैयार हो रहा है। देखिए कितना स्पॉन्जी Cake ये रेडी हो रहा है, ये किस तरह से ऊपर की ओर उठ रहा है। और अब इसे पकाते हुए 45 मिनट्स हो गए हैं। तो चलिए चेक कर लेते हैं। यहाँ पे मैं एक नाइफ़ को इसमें डाल रही हूँ। ये देखिए मैंने डाला है और निकाला है, नाइफ़ हमारा एकदम क्लियर आया है। It means कि हमारा Cake रेडी है। तो इस स्टेज पे हम फ्लेम को ऑफ करेंगे और कुछ देर के लिए इसे छोड़ देंगे।
और अब थोड़ी देर बाद मैंने इसे कढ़ाई से निकाल लिया है और अच्छी तरह से ठंडा भी कर लिया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि एकदम yummy delicious spongy cake ready हुआ है। ये देखिए, मैं टच करके भी इसे दिखा रही हूँ। और नेक्स्ट मैं नाइफ़ की हेल्प से इसके किनारों को Cake टिन से अलग कर ले रही हूँ। इस तरह से हमें अलग कर लेने से Cake को डिमोल्ड करने में आसानी होगी। और इसके बाद मैं एक प्लेट को इस पर रखूँगी और पलट करके इस तरह से, ये देखिए फ्रेंड्स, Cake को डिमोल्ड करने का ये सही तरीका है। हल्का सा टैप करेंगे तो ये अपने आप निकल आएगा। तो अब मैं इसे सीधा कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि एकदम स्पॉन्जी डेलिशियस Cake रेडी हुआ है। ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। तो चलिए अब Cake को काट भी लेते हैं। इस तरह से मैं नाइफ से देखिए इसमें कट लगा रही हूँ और एकदम स्पॉन्जी डेलिशियस Cake रेडी है फ्रेंड्स। तो आप भी इस टेस्टी recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये हेल्दी Cake पूरी फैमिली के लिए बहुत हेल्दी और सबको पसंद आने वाला है। और आपका ये Cake कैसा बना मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा और हम आपसे फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी recipe के साथ। Good bye.